Hello friends, welcome to GK Nice. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से शिक्षक भर्ती और अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं से जुड़ी लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट कराई जाती हैं। तो इस वीडियो में दो बड़ी अपडेट है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक तो केस डायरी याचिका जो खारिज हुई है उसका ऑर्डर आ चुका है और tgt pgt चालीस हज़ार पदों को लेकर आज धरना प्रदर्शन था, उसकी अपडेट आपको यहाँ पर मिलेगी। और फ्रेंड्स, बस एक हेल्प आप कर दीजिए प्लीज़, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें और अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके जो केस डायरी थी उसका ऑर्डर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना। ये आप देख सकते हैं Uttar Pradesh public service commission and others, ठीक है, state of UP, M N Singh. और फ्रेंड्स इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर आप देखिए डिसमिस्ड, ठीक है ना। तो ये जो आपका आ, केस डायरी की याचिका थी वो डिसमिस कर दी गई है, ठीक है ना, सत्रह एक दो हज़ार बीस। यहाँ पर आप देख सकते हैं एपी पांडे जी के द्वारा ये याचिका खारिज कर दी गई है, ठीक है। तो अब इसमें कोई डेट वेट नहीं लगने वाली है याचिका को लेकर। अब बस लोक सेवा आयोग के ऊपर है कि लोक सेवा आयोग कब तक इन दोनों विषयों का रिजल्ट जारी करता है। वैसे तो जल्द ही जारी करेगा, ठीक है। और अब देख लेते हैं अपडेट चालीस हज़ार पदों को लेकर जो धरना प्रदर्शन था उसके बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं रोजगार अधिकार आंदोलन युवा मंच के द्वारा tgt pgt चालीस हज़ार पदों के लिए धरना प्रदर्शन था। तो क्या उसकी प्रेस विज्ञप्ति यहाँ पर आप देख सकते हैं। रोजगार के सवाल पर बालसन चौराहे पर बेमियादी धरना प्रदर्शन शुरू, युवा मंच। tgt pgt के चालीस हज़ार पदों सहित खा, लाखों खाली पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू होने तक जारी रहेगा आंदोलन। इलाहाबाद सत्रह जनवरी 2020 रोजगार अधिकार आंदोलन के तहत युवा मंच के बैनर तले छात्रों ने tgt pgt के चालीस हजार पदों समेत प्रदेश में खाली लाखों पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने की मांग को लेकर आज बालसन चौराहे पर बेमियादी धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया। छात्रों ने ऐलान किया है कि जब तक योगी सरकार रोजगार के सवाल को हल करने के लिए ठोस कदम नहीं उठाती और लाखों खाली पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू नहीं करती है, तब तक धरना प्रदर्शन आंदोलन जारी रहेगा। वक्ताओं ने कहा है कि आज रोजगार के भयावह संकट के बावजूद यह मुद्दा राष्ट्र विमर्श में जरूरत के मुताबिक नहीं है और राष्ट्रीय स्तर पर आंदोलन का अभाव है। यही वजह है कि मोदी योगी सरकार मनमानी पर आमाद है। कहा है कि अब रोजगार के मुद्दे बालसन चौराहे पूरे प्रदेश के आंदोलन का केंद्र बनेगा और लाखों खाली पदों पर भर्ती का जो वादा भाजपा व पीएम ने किया था उसे हर हाल में योगी सरकार को पूरा करना होगा। प्रदेश में हालत इतना खराब है कि तीन साल में नई भर्तियां तकरीबन ठप है। शिक्षक भर्ती का एक भी नया विज्ञापन नहीं आया। यहां तक कि आंदोलन के दबाव में चयन बोर्ड ने चालीस हजार पदों के अधियाचन को भी अधिक बताकर उसमें साठ प्रतिशत की कटौती कर दी है।
लेकिन इसके बावजूद अभी तक tgt pgt के विज्ञापन को निकाला नहीं गया। दरअसल नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन ही भर्तियों को लटकाने के लिए हो रहा है, न कि भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए। सरकार बनने पर भी भ्रष्टाचार को दूर करने का तर्क देकर आयोग का पुनर्गठन किया गया था, जिसमें साल भर चयन प्रक्रिया ठप रही थी। लेकिन आयोग के पुनर्गठन के बाद भी चयन प्रक्रिया में भ्रष्टाचार, भाई भतीजावाद और पेपर्स लीक के मामले जैस के तस ही नहीं बल्कि इजाफा हुआ है। इसलिए सरकार का नया आयोग के गठन के पीछे यह तर्क बेबुनियाद है। इसमें चयन प्रक्रिया में तेजी आएगी। मांग की गई कि चालीस हजार पदों का विज्ञापन चयन बोर्ड से ही निकाला जाए और छह महीने में भर्ती पूरी की जाए। आज के बेमियादी धरना प्रदर्शन में युवा मंच के संयोजक राजेश सचान, युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह, एल के चौधरी आदि मौजूद रहे। तो फ्रेंड्स, ये था आपका चालीस हज़ार पदों को लेकर आज जो धरना प्रदर्शन था उसका अपडेट, और केस डायरी के ऑर्डर के बारे में भी हमने आपको अपडेट करा दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दे और प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर दे। Thanks for watching.